जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 दिसंबर और 25 दिसंबर 2022 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। स्वास्थ्य, शिक्षा, करियर, नौकरी, दुकान, हर एक चीज के बारे में। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। अभी जो 24 दिसंबर का दिन है, शनिवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है। पूर्व साढ़ा नक्षत्र है इस दिन और वृद्धि नाम का योग है सुबह साढ़े नौ बजे तक। उसके बाद ध्रुव नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति धनु राशि में है और सूर्य भी धनु राशि में है। चतुर्ग्रही योग है, मूल नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन त्रिपुष्कर नाम का योग बनेगा जो बहुत ही शुभ योग माना जाता है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजे से बारह बजकर इकतालीस मिनट तक। अब जो 25 दिसंबर का दिन है, ये रविवार का तो दिन है और शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि है। उत्तर साढ़ा नक्षत्र रहेगा। व्याघात नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा राशि बदलकर मकर राशि में आ चुके हैं। शनि के साथ चंद्र की युति है। सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में ही है। इस दिन बहुत उत्तम तीन योग बने हैं। पहला तो वही त्रिपुष्कर योग बना हुआ है जो सुबह साढ़े आठ बजे तक बनेगा। उसके बाद सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है जो पूरा दिन रहेगा। रवि योग भी है जो अगले दिन तक रहेगा, यानी पूरा दिन भी रहेगा। तो ये तीन योग और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर एक मिनट से बारह बजकर बयालीस मिनट तक। ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि ये दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। पहले बात करेंगे 24 दिसंबर के बारे में, ये दिन आपके लिए कैसा है। तो चंद्रमा धनु राशि में है, सूर्य भी धनु राशि में है, आपकी राशि के स्वामी हैं, बुध भी हैं, बुधादित्य राजयोग भी बना हुआ है और आपके पंचम भाव में इन ग्रहों का एक साथ जमावड़ा है। बौद्धिक क्षमता का अवसर, बौद्धिक क्षमता का स्तर इस दिन बढ़ेगा। आप अपनी क्षमता का प्रयोग अपने भविष्य की योजना बनाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। ये आपके कॉन्फिडेंस लेवल को भी बढ़ाकर रखेगा, जिससे आप हर एक चीज़ में बड़ा दृढ़ रहेंगे और हर एक चीज़ को सुधारने की कोशिश भी करेंगे। बेकार की चिंताओं को छोड़ दें और अपने लक्ष्य पर ध्यान दें। सब कुछ सब कुछ खुद ब खुद आपकी योजना के अनुसार ही होता चला जाएगा।
देखिए, कोई भी मुसीबत आए तो परेशान नहीं होना है। मुसीबतों से परेशान होने की बजाय स्वीकार करें, खुद पर विश्वास करें। एक ही समय में परेशानियों को सुलझाने की कोशिश करेंगे तो चीज़ें जो है मुश्किल हो जाती हैं। लेकिन जब आप एक एक करके चीज़ों को देखते हैं, समझते हैं और उन पर अमल करते हैं तो आप सभी बाधाओं को पार कर पाते हैं। आज दोपहर ढाई बजे के बाद का समय आपके लिए बहुत भाग्यशाली दिख रहा है। इस समय आप कोई महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं या कोई महत्वपूर्ण कार्य आपके लिए इस समय हो सकते हैं। कुछ चीज़ें आपको थोड़ा चिड़चिड़ा जरूर बना सकती हैं। आपके ऑफिस में कोई ऐसी परेशानी हो सकती है जिससे वजह से आप तो थोड़ा आपको परेशानी झेलनी पड़ेगी तो आप चिड़चिड़े हो जाएंगे। तो आपको घबराना नहीं है, रुकावटें अस्थायी हैं, दूर हो जाएंगी, रिश्ते ठीक रहेंगे, उच्चाधिक उच्चाधिकारियों के साथ बॉन्डिंग अच्छी रहेगी। आज आप जो भी योजना बनाएंगे वो आपको सभी पूरी होती हुई दिखाई देंगी। जो आपकी जमा पूंजी है उसमें भी बढ़त होती हुई दिखाई देगी। पैसा खर्च करने की बजाय कमाने पर ज़्यादा ध्यान लगाएंगे तो अच्छा रहेगा और तरक्की के लिए कुछ मॉडर्न तरीके भी अपनाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। पैसा कमाने के साथ साथ ज़िंदगी में लुत्फ उठाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि सिर्फ पैसा कमाने की तरफ ही आप रहेंगे तो ज़िंदगी जो है वो नीरस हो जाएगी। इसीलिए कुछ ऐसी चीज़ों पर ज़रूर ध्यान दें जो आपको अंदर से खुश करती हैं, जो आपको मोटिवेट करती हैं, जो आपके परिवार के लिए अच्छी हैं। आज आप किसी ऐसे इंसान से भी मिल मिल सकते हैं जो विदेश में रहता हो। आपका कोई जान पहचान का, आप आपके कोई रिश्तेदार, ऐसे इंसान से भी आज आप मिल सकते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से दिन बहुत ही अच्छा है और प्रेम जीवन के लिहाज से भी आज का दिन बहुत अच्छा है। आज वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। आज अपने वैवाहिक जीवन में आप काफ़ी खुशी का अनुभव कर पाएंगे। आज अपने रंग रूप को निखारने के लिए भी आप कुछ कर सकते हैं, कुछ धन खर्च कर सकते हैं अपने रंग रूप को निखारने के लिए। जीवन साथी के साथ अच्छा समय गुजरेगा, जीवन साथी के साथ बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहेगी और आध्यात्मिकता की तरफ भी आप एक खिंचाव महसूस कर सकते हैं। धर्म कर्म के प्रति, पूजा पाठ के प्रति आपका एक खिंचाव रह सकता है। हो सकता है किसी कैंप वगैरह, योग कैंप हो गया या कोई धर्म कैंप जुड़ा हुआ हो, उससे आप जुड़ सकते हैं, प्रवचन सुन सकते हैं, आध्यात्मिक पुस्तक पढ़ सकते हैं। तो इस तरह के काम भी आज आप करते हुए दिखाई देंगे। तो कुल मिलाकर आज का जो दिन है वो कई मायनों में विशेष रहेगा, खुशनुमा रहेगा, आनंद आनंद सब लेने वाला रहेगा। चलिए अब बात करते हैं 25 दिसंबर की। तीन तीन बहुत अच्छे योग है, सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग और साथ में त्रिपुष्कर योग भी है। चंद्रमा इस दिन राशि बदलकर मकर राशि में आ चुके हैं आपके छठे भाव में। शनि के साथ चंद्रमा की युति हुई है। इस दिन प्रेम के जीवन में बहुत उत्तम दिन है। आपको अपना सच्चा प्यार मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं नजर आ रही हैं।
और साथ में किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का अवसर भी आपको प्राप्त हो सकता है, जिससे आप अपने प्रयासों से अच्छा धन अर्जित कर सकते हैं। बेहतर होगा कि शांतिपूर्ण प्रतिरोध की रणनीति बनाकर आगे कदम बढ़ाएं। आपको एक अलग ही अंदाज देखने को मिलेगा अपने प्रेमी का, अपने जीवन साथी का। और एक चीज का ध्यान रखें, आपके घर परिवार के जो वरिष्ठ हैं उनको नजरअंदाज बिल्कुल ना करें। उनके साथ थोड़ा वक्त बिताएं, थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। अपने भाई बहनों के रिश्तों को भी आप सुधारते दिखेंगे। एक दूसरे की किस तरह से आप बॉन्डिंग कर सकते हैं ये आप ध्यान देंगे। प्रेम जीवन के मामले में जैसा कहा, आज बहुत अच्छा दिन है। आज सच्चा प्रेम मिलेगा और अच्छे नतीजे भी मिलेंगे। जो लोग शादीशुदा हैं वो अपने जीवन साथी के साथ वक्त बिताते हुए नजर आएंगे। उनको अपने जीवन साथी के साथ वक्त बिताने का अवसर भी प्राप्त होगा। तो चीजें आज आपके हिसाब से होने वाली हैं। इन चीजों का जो प्रभाव है वो आपके हिसाब से रहेगा। छठा भाव जो होता है वो रोग, ऋण, शत्रु, साथ में प्रतियोगिताओं का भी होता है, जहां आज चंद्रमा विराजमान है। चंद्रमा यहाँ विराजमान है, शनि के साथ युति हुई है आपके छठे भाव में। तो स्टूडेंट जो हैं उनके लिए प्रतियोगी परीक्षाओं की जो तैयारी कर रहे हैं, मेहनत ज्यादा करना जरूरी है। हालांकि आपको अपनी किए गए प्रयासों का फल बहुत अच्छे से मिलेगा, लेकिन अभी आपको पूर्ण फोकस करना होगा। किसी भी चीज को अवॉइड नहीं करना है। जितना ज्यादा फोकस आप कर पाएंगे उतना ज्यादा अच्छा रहेगा। इसीलिए अपना ध्यान बस आप अपनी पढ़ाई पर केंद्रित रखें और आगे आने वाला समय आपको अपने इस मेहनत का अच्छा फल जरूर दिलाएगा। बाकी जो विवाह के योग्य हैं उनके लिए भी समय अच्छा है। विवाह के प्रस्ताव वगैरह आ सकते हैं और हो सकता है कि विवाह की बातें पक्की हो जाएं, या फिर जिन लोगों का विवाह पक्का हो गया है वो अपने होने वाले जीवन साथी से मिलने की प्लानिंग भी कर सकते हैं। तो इन दो दिनों को अच्छे से एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।